पीछे आगे पीछे तारकिशोर को देखे थे ना आप? आगे पीछे फ़ोटो, जिस मुझे याद है जिस वक्त नीतीश कुमार भाजपा के खिलाफ बोल रहे थे, सरकार गिरने वाली थी दो दिन में, उस दिन भी वो खड़े थे और सुन रहे थे सारी बात। तो जब तेजस्वी वाली स्थिति ही उत्पन्न करनी है तो फिर ऐसे में भाजपा वो रिस्क नहीं लेती। इस बार जिस तरीके से भाजपा ने दो बड़े फैसले लिए हैं, इन दोनों का चेहरा बहुत अग्रेसिव है Bihar में, Bihar बीजेपी में। लोगों को लगता था कि अब अब देखे भी होंगे जब सरकार गिरी थी और जब विपक्ष में बैठे हुए थे नितिन नवीन, तो एक बार उठ के बोलने की कोशिश की है। नीतीश जी ने ऐसा डांटा कि उनको सही में नितिन नवीन को रियलाइज हो गया कि हम मंत्री तो यही ना बनाएंगे अगली बार भी। नीतीश का प्रभाव एक गार्जियन के तौर पर भी रहा है हमेशा भाजपा पर। Bihar भाजपा के ज़्यादातर नेता इनके छत्र छाया में ही आगे बढ़े हैं। Bihar में NDA मतलब नीतीश, और नीतीश कुमार जिसके खिलाफ हो जाते हैं उसकी छुट्टी मंत्रिमंडल से लगभग तय है। ये इस बार नीतीश सही में बहुत दबाव में थे और ये भाजपा का राम लहर वाला जो स्ट्रैटेजी है वो काम कर गया। नीतीश का जातीय गणना फेल कर गया, इसलिए नीतीश मान गए सम्राट चौधरी और विजय मिश्रा के नाम, इन लोगों का नाम मानते हो।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप और ये गेम बड़ा है। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक बार फिर से अपने पुराने घर यानी कि NDA गठबंधन में शामिल हो चुके हैं और नीतीश कुमार के NDA गठबंधन में आने के साथ ही चर्चाएं तेज हो गई हैं कि अब Bihar में मंत्रिमंडल विस्तार होगा तो कौन मंत्री बनेगा, जदयू से किनकी लॉटरी लग रही है। तो भारतीय जनता पार्टी में पुराने जो 2020 में मंत्री बने थे, क्या उनकी वापसी होगी या फिर नए लोगों को मौका मिलेगा। इधर सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा के उप मुख्यमंत्री बनने के साथ ही चर्चाएं तेज हो गई हैं कि Bihar में अब NDA गठबंधन में बहुत कुछ बदल जाएगा। Bihar की तस्वीर बदलने की ताकत रखने वाले विजय सिन्हा के बयान वायरल हो रहे हैं। वो बयान में ये कहते हैं कि ज़्यादा दिन तक अपराधियों का मनोबल Bihar में नहीं बढ़ेगा, सत्ता परिवर्तन के साथ ही खदेड़ खदेड़ कर हम भगाएंगे। तो क्या माना जाए कि Bihar में मंत्रिमंडल में बहुत कुछ फेरबदल होने वाला है? चलिए बिना देर किए अपने संपादक नमन मिश्रा सर के से जुड़ते हैं और पूछते हैं कि मंत्रिमंडल पर जो दांव पेच सर फंस रहा है नीतीश कुमार के मंत्रिमंडल में, नीतीश कुमार चाहते हैं कि मेरे मन मुताबिक मंत्रिमंडल विस्तार हो। भारतीय जनता पार्टी के दो दिग्गज नेता कह सकते हैं सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा, जो कभी नीतीश के विरोधी रहे हैं और उनके लॉ एंड ऑर्डर पर प्रश्न खड़े करते रहे हैं, उनको बैठाया गया है। वो लिस्ट लेकर पहुंच रहे हैं लेकिन नीतीश कुमार मान नहीं रहे हैं। क्या फिर से नीतीश कुमार और बीजेपी से गड़बड़ी चलेगी क्या?
देखिए, भाजपा ने तो देखिए, यह हम समझिए, दो धारी तलवार ये हो सकता है। भाजपा ने पिछली बार नीतीश दो हज़ार बीस को जो उसमें जो मैंडेट मिला था उसमें NDA को, उसमें भाजपा ने नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री बनने दिया और दो उप मुख्यमंत्री बनाए, रेणु और तारकिशोर।
जी।
इन दोनों को बनाने के पीछे मकसद यही था सुशील मोदी को काट कर कि नीतीश को कोई प्रॉक्सी ना मिले।
जी।
नीतीश जिस तरीके से जाने जाते हैं कि Bihar भाजपा के मंत्रियों को, विधायकों को, कैबिनेट के लोगों को एकदम अपने काबू में रखते हैं, एकदम मतलब समझ रहे ना, उनके विभागों में भी पूरा एकदम हस्तक्षेप रहता है और वो लोग भी अपने आप को हाँ सर हाँ सर पीछे आगे पीछे तारकिशोर को देखे थे ना आप, आगे पीछे फोटो, जिस मुझे याद है जिस वक्त नीतीश कुमार भाजपा के खिलाफ बोल रहे थे, सरकार गिरने वाली थी दो दिन में, उस दिन भी वो खड़े थे और सुन रहे थे सारी बात।
जी जी जी। जी।
तो जब तेजस्वी वाली स्थिति ही उत्पन्न करनी है तो फिर ऐसे में भाजपा वो रिस्क नहीं लेती। हाँ, इस बार जिस तरीके से भाजपा ने दो बड़े फैसले लिए हैं, इन दोनों का चेहरा बहुत अग्रेसिव है Bihar में, Bihar बीजेपी में। Bihar बीजेपी के स्टाइल ऑफ पॉलिटिक्स से मैच नहीं खाता है। Bihar बीजेपी बहुत अग्रेसिव पार्टी नहीं है, भाजपा अग्रेसिव है केंद्रीय नेतृत्व, Bihar भाजपा बहुत पैसिव है।
जी जी। लेकिन Bihar बीजेपी
और ये दिखा भी है सुशील मोदी से लेकर मंगल पांडे, मंगल पांडे से लेकर जैसे ही संजय जायसवाल को ये मिली जिम्मेवारी और जो सरकार बनी, संजय जायसवाल ने निश्चित तौर पर नीतीश कुमार के नाक में दम कर दिया था। संजय जायसवाल भाजपा के अध्यक्ष थे, सरकार में कोई इंटरफेरेंस नहीं था, लेकिन आपको याद होगा कई मंत्री भाजपा कोटे के नाराज होकर भाग जाते थे, रात में मान के फिर वापस आते थे।
जी।
सब ड्रामा, हम नाम नहीं लेंगे किसी का,
जी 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 बिल्कुल सर।
रामसूरत राय से लेकर जीवेश मिश्रा, बहुत लोग नाराजगी वाली बात हुई थी, नाम लिए लिए लीजिए। तो लोगों को लगता था कि अब, अब देखे भी होंगे जब सरकार गिरी थी और जब विपक्ष में बैठे हुए थे नितिन नवीन, तो एक बार उठ के बोलने की कोशिश की है। नीतीश जी ने ऐसा डांटा कि उनको सही में नितिन नवीन को रियलाइज हो गया कि हम मंत्री तो यही ना बनाएंगे अगली बार भी। और याद होगा मेरा बयान भी वायरल हुआ था खूब, मैंने कहा था कि नीतीश भाजपा के लोगों को भी अगर बोल दें अपने से कम उम्र वालों को, तो ज़्यादातर लोग हमने कहना नहीं चाहिए लेकिन पॉइंट में पेशाब हो जाएगा, ऐसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है।
जी जी
इसका कारण है नीतीश का प्रभाव एक गार्जियन के तौर पर भी रहा है हमेशा भाजपा पर। Bihar भाजपा के ज़्यादातर नेता इनके छत्र छाया में ही आगे बढ़े हैं। Bihar में NDA मतलब नीतीश, और नीतीश कुमार जिसके खिलाफ हो जाते हैं उसकी छुट्टी मंत्रिमंडल से लगभग तय है।
नीतीश बिल्कुल।
ये इस बार नीतीश सही में बहुत दबाव में थे और ये भाजपा का राम लहर वाला जो स्ट्रैटेजी है वो काम कर गया। नीतीश का जातीय गणना फेल कर गया, इसलिए नीतीश मान गए सम्राट चौधरी और विजय मिश्रा के नाम, इन लोगों का नाम मानते हो।
विजय सिन्हा।
सुशील मोदी होते ही होते, ये निश्चित रहिए आप। और अभी भी कुछ ना कुछ खेल होगा, हो सकता है कि भाजपा ने कोई खेल कर दिया हो। मुझे तो ये भी खबर मिली है कि सुशील मोदी का नाम नीतीश कुमार को बताया गया था कि रहेगा, और अंतिम समय नीतीश से ही गोष्ठ की आगे नहीं छोड़ना, सुशील जी तैयार नहीं हो रहे, लीजिए।
ऐसे खेल खेला गया है।
इन दोनों का हाँ, इन दोनों का नाम सामने कर दिया गया।
चिराग का भी नाम उसमें था, लेकिन चलिए चिराग का नाम अपना, चिराग का वो फैसला था। तो ये साबित ये करता है कि अब तक हमेशा भाजपा को Bihar में बकरी बनाकर रखते थे नीतीश कुमार। तो अब की बार जो फैसला लिया गया, चाहे सम्राट चौधरी को या विजय सिन्हा को, दोनों ही अग्रेसिव नेता सदन में भी बोलेंगे, याद है आपको, गठबंधन में रहते हुए भी बोलेंगे। तो ऐसी स्थिति में क्या भाजपा ने इनको सरकार का हिस्सा बनाकर इन पर एक दबाव डाल दिया है कि आप नीतीश से बनाकर रखिए, या भाजपा ने नीतीश पर दबाव डाल दिया है कि अब ये आपको परेशान रखेंगे, अब इनके दबाव में आप रहिए।
अभी इनके दबाव में आप रहिए।
बहुत मुश्किल है नीतीश अपने स्वभाव से अलग कुछ करें। तो अगर ऐसा कुछ होगा तो छः महीने में सरकार फिर नहीं चलेगी, याद रखिएगा। अगर नीतीश को दबाव डालने की कोशिश की जाएगी तो सब कुछ डिपेंड करेगा लोकसभा के चुनाव के रिजल्ट कैसे आते हैं। अगर भाजपा सच में प्रचंडता से आती है तो नीतीश कुछ देर के लिए चुप हो जाएंगे। नीतीश इस बात का इंतजार करेंगे, चलिए तब लोकसभा जब हो ही गया अच्छा, तब विधानसभा में हमको सौ तक पहुँचवाइए, अस्सी तक, कि फिर हम खेल बड़ा कर सके।
विधानसभा हम्म, हम्म।
और ये म्यूचुअल नेगोशिएशन पे डिपेंड करेगा, ये भी एक प्रेशर पॉलिटिक्स अपने तरीके की होगी। लेकिन जो खबर हमारे पास प्राप्त हो रही है कल से ही, कल मैं बहुत एक्टिव नहीं था थकान की वजह से, लेकिन सूचनाएं कई प्राप्त हुई। यहाँ तक पता चला कि चिराग पासवान का लेटर तक टाइप हो गया था ओथ लेने का, और अंतिम समय में उन्होंने पलटा है। फिर ये पता चला कि नीतीश कुमार जी को ये, नीतीश कुमार जी ने स्पष्ट कर दिया था कि मैं गृह विभाग तो नहीं छोड़ रहा हूँ। संजय जायसवाल बड़ी गृह विभाग मांग रहे थे पिछले बार, और गृह विभाग के चलते ही वो छोड़कर भागे थे। हुआ था क्या कि संजय जायसवाल ने जो छपरा लूट कांड हुआ था और जो चंपारण में हुआ था शराब कांड, तो इन सब के चलते उन्होंने गृह विभाग पर बहुत हमला किया था और रोज़ पुलिस वाल बल को Bihar में रखे रखे के पीटा जा रहा था।
जी।
इन सबसे परेशान होकर उन्होंने Facebook पोस्ट लिखना शुरू कर दिया था, बयान देना शुरू कर दिया था। नीतीश कुमार पर बहुत दबाव पड़ गया था कि सरकार के लोग ही इतनी बुराई कर रहे हैं, आप क्या करें, तो छोड़ो, हटाओ इनको, छोड़ो, ये हो सकता है कि इनकी मंशा ये हो कि हम पर दबाव डालकर हमसे गृह मंत्रालय लेना चाहते हैं, हमें अपंग साबित करना चाहते हैं राजनीतिक रूप से। तो ये पलटा पलटी हो गया उसमें। लेकिन वो शैली जो था संजय जायसवाल का, वो शैली कहीं ना कहीं कॉपी कर लिया उसके बाद सम्राट चौधरी ने और कुछ वक्त तक विजय सिन्हा ने।
सम्राट चौधरी ने विजय विजय सिन्हा ने जी।
अब इन दोनों के माध्यम से भाजपा यदि ये दबाव नीतीश पर डाल दे कि गृह मंत्रालय दे दीजिए, स्वास्थ्य मंत्रालय दे दीजिए, वित्त मंत्रालय दे दीजिए हमको, तो आपको लगता है कि Bihar में मौजूदा सरकार चल पाएगी?
बिल्कुल नहीं सर, ये विभाग जो नीतीश कुमार अपने कब्जे में रखना चाहते हैं और काफ़ी मजबूत विभाग है सर ये, तेजस्वी यादव तक को ये विभाग नहीं दिया तो कैसे बीजेपी को दे पाएंगे?
नहीं, एक बार वित्त विभाग तो दिया था इनको, सुशील मोदी जी को, और फिर उसके बाद एक बार और किसको दिया था मुझे याद नहीं है। लेकिन वित्त और गृह दोनों, ऐसे तो आपको पता है कि स्वास्थ्य विभाग को लेकर ये बहुत पहले ही लीक हो गया था, हमने चला दिया था कि स्वास्थ्य विभाग मंग, इनको सम्राट चौधरी को ही मिलेगा। शिक्षा विभाग को लेकर भी खबर आई थी कि के के पाठक शायद केंद्रीय प्रतिनियुक्ति में जा रहे हैं, तो ये विभाग भी भाजपा के पास ही रहेगा। तो जब सारे बड़े विभाग भाजपा के पास ही रहेंगे तो नीतीश कुमार मैंने सरकार के मुखिया बनकर रिमोट कंट्रोल में बैठे रहेंगे, ऐसा नहीं होगा। नीतीश आए हैं यहाँ तो इस क्यों आए हैं ये समझना होगा। नीतीश अपने विधायक बढ़ाने आए हैं, नीतीश अपने सांसद बढ़ाने आए हैं, जिताने फिर वापस आए हैं, अपनी पार्टी को मजबूत बनाए हैं।
अपने पार्टी को मजबूत करने,
क्यों? प्रधानमंत्री बनने के लिए नहीं, Bihar का मुख्यमंत्री बने रहने के लिए दो हज़ार उनतीस तक या आजीवन, जब तक जीवन हो, इसके लिए आए हैं। तो इसमें सबसे बड़ी ताकत और परख मुख्यमंत्री के तौर पर यह होती है कि सारा प्रशासनिक महकमा आपके पास होता है। प्रदेश में कोई भी क्राइसिस आता है तो गृह विभाग उसको हैंडल करता है। कोई भी बड़ी घटना होती है तो क्राइसिस उस में मैनेजमेंट वहीं से होता है। और वो विभाग अगर आपके पास नहीं हो तो ब्यूरोक्रेटिक नेक्सस आपके हाथ से निकल जाता है। आईपीएस लॉबी, आईएएस लॉबी, ये उसी के अंडर आता है। और ये नीतीश ने हमेशा अपने पास रखा है। अब हाल ही में देखिए, राजद सरकार बनाए थे, राजद के साथ सरकार बनाने के बावजूद क्राइम Bihar में जब बढ़े तो नीतीश कुमार चुप हो गए और राजद के लोगों पर आरोप लग गया।
जंगल राज, जंगल राज थ्री।
जंगल टू जी फोर जो बोलिए, अब क्या बोला जाए। अब तो ईडी सीबीआई का भी नौटंकी अब देख ही रहे हैं।
जी जी
एक तरफ मतलब टाइमिंग भी बड़ा मुझे विचित्र लगता है। इस देश के लोगों को भी समझना पड़ेगा कि जिस वक्त सरकार गिरती है, हालांकि मैंने कहा था कि मैं तेजस्वी यादव के पक्ष से नहीं बोलूँगा अब, तो सरकार गिरती है और अगले दिन ही, ये हम सबको पता है पत्रकार के तौर पर, हाँ, कि वो सम्मन बहुत पहले से आ रहा था और ये तय था कि उसी तारीख को उनको दोनों को सवाल पूछताछ होगा।
कि समझ जा रहा था
लेकिन आम जनता जिसको ये सब नहीं पता है वो क्या सोचेगी?
कि एनडी नीतीश कुमार के हटते हैं
गिरते सरकार तुरंत मैंने ईडी सीबीआई का नखरा शुरू हो गया। हमने जिस कॉन्फिडेंस से ये कहा था, मेरी मेरी भविष्यवाणी यही सब नहीं थी कि सरकार गिर जाएगी और ये फलां ढिमका। मेरी एक बड़ी भविष्यवाणी याद होगा आपको रत्ने जी, मैंने आपके साथ ही किया था कि यहाँ से एक बार नीतीश की सरकार हटी, तेजस्वी यादव क्यों अपमान सहकर भी सरकार में है, क्योंकि नीतीश और विपक्ष का और सरकार का एक सहयोग होता है, सरकारी मशीनरी का एक सहयोग होता है।
तेजस्वी के जेल जाने पर।
अगर एक उप मुख्यमंत्री को आप गिरफ्तार करने जाइएगा तो पूरे विभाग को पता चल जाता है कि क्या चलने वाला है और बहुत तरह की बातें हैं। सी हेमंत सोरेन देखे ना, चौबीस घंटा नचा दिए हैं पूरा ईडी सीबीआई को। अब ये तेजस्वी नहीं कर सकते हैं। विपक्ष के तौर पर तेजस्वी यादव कभी भी पकड़े जाएंगे, जब जब ट्रैक डाउन चाहे कर लेगा। सीएम को ट्रैक डाउन करना मुश्किल है। केंद्र और राज्य की सरकारें आपस में, माफ़ कीजिएगा, जो कैडर होता है, पुलिसिया कैडर, वो आपस में भिड़ जाता है। देखते होंगे आप, बंगाल में ही होता रहा है। अब ये नहीं मिलेगा कुशन तेजस्वी यादव जी को, लालू यादव को। पचास का डेढ़ सौ सवाल पूछेगा तो बैठना पड़ेगा। दवाई अथी मत कीजिए, अब देखिए, जनता के लिए आंदोलन करते तो अच्छा लगता। ईडी सीबीआई पूछ रही है, दवाई वहाँ खिलाए, अरे वहाँ वो लिख रहे हैं हेमा माधव कि अगर मेरे पिताजी को कुछ हुआ, एनिमल फिल्म चल रहा है, हैं? क्यों ईडी सीबीआई जहर दे देगी आपके पिताजी को? ऐसा थोड़ी होता है। और ईडी सीबीआई अगर पूछताछ कर रही है, पूरा रोड छेक ले लो,
जाम लगा के।
तो Bihar में हो सकता है, ये किसी भाजपा शासित राज्य में नहीं हो पाता कि पूरा रोड छेक लेने के लिए आपको दे दिया जाएगा फ्रीडम। आप विपक्ष में रहिए।
सर एक वाक्य मुझे याद आ, याद आ रहा है, कल हम एक आर्टिकल पढ़ रहे थे, उसमें उन्नीस सौ संतानवे का जिक्र था, जब ऐसे ही लालू प्रसाद यादव को ईडी दफ्तर ले जाया गया था, तो उस समय सुना था कि पूरा पटना को जाम कर दिया गया था।
जी। वो तो नहीं कर पाएंगे हम, उत्पात तो नहीं मचान दिया जाएगा ना। और अब कि चपाने वाले हैं, अब तो खबर आ रही है कि तेजस्वी यादव हो सकता है टाइयों ले लो, जैसी खबरें आ रही हैं। हम उतनी जानकारी नहीं रखते हैं और उस उसकी चीज़ों में मैं पढ़ता भी नहीं हूँ, लेकिन सड़क पर जो दिख रहा है, जिस तरीके से मैंने भाजपा माफ़ कीजिए राजद के बड़े बड़े नेता बैठे हुए हैं और एकदम जाम की स्थिति उत्पन्न हुई, जनता को दिक्कत नहीं हो रहा है क्या? जनता आपको वोट देती है, जनता आपको ताकत देती है, सब जनता ही देती है, और आप लोग खिचड़ पिचड़ करते हैं, कभी इधर कभी उधर कभी इधर, और जनता को भी परेशान करते हैं। असामयिक चुनाव कराकर, चुनी हुई सरकारों को पलट कर, कॉम्प्रोमाइज़ करके, और अब ऐसी स्थिति में भी जाते आते भी मतलब जनता परेशानी उसमें भी झेल रही है। हम देख रहे हैं कई लोगों का गाड़ी वहाँ फंसा हुआ है, एम्बुलेंस फंसा हुआ था, तो ये देखकर सही में अच्छा नहीं लगता। लेकिन हाँ, हम जिस मुद्दे पर बातचीत कर रहे थे कि जो विभाग की लिस्ट बाबा ने कहीं ना कहीं एक बहुत ये स्ट्रॉन्ग लिस्ट है।
इकतीस विभाग है सर
जी, तो दो विभाग तो देखिए समझ लीजिए, मैं पहले बोल दूं जनता को ये बात कि सम्राट चौधरी को गृह विभाग देने को लेकर भाजपा की तरफ से दबाव पड़ गया है, और जो मंत्रिमंडल विस्तार लगभग हफ्ते भर में ही होना है, ये टल जाएगा अगर नीतीश कुमार इसको इसमें पेच फंसाते हैं तो। जहाँ तक हमें जानकारी है, गृह विभाग नीतीश कुमार छोड़ेंगे नहीं।
बिल्कुल नहीं सर, गृह विभाग को लेकर ही काफ़ी चर्चा
और जहाँ तक हमारी जानकारी है कि गृह विभाग भाजपा हथियाने के चक्कर में पड़ गई है। अब चूंकि सरकार बन गई है तो भाजपा पर भी और नीतीश कुमार पर भी एडिशनल दबाव है। बाजी गिरा दिएगा फिर नहीं ना, तो अब ये गृह विभाग को लेकर खींचतान जारी रहेगा, बहुत मुश्किल है।
और सर सामान्य प्रशासन विभाग भी है, क्योंकि प्रशासनिक लोगों का ट्रांसफर पोस्टिंग और इस तमाम प्रक्रिया
तो आप समझ रहे हैं कि वो कितना बड़ा विभाग है। वो नीतीश कुमार कभी नहीं चाहते कि इधर उधर हो, और इस विभाग से बहुत बड़ा खेल हो सकता है। नीतीश यही खेल करते आए हैं। खेल मतलब समझिए पैसा रुपये खेल, खेल मतलब कंट्रोल, अब वो कंट्रोल अगर नरेंद्र मोदी जैसे नरेंद्र मोदी केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से भेज देते हैं लोगों को बंगाल में और बंगाल को कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं तो देखते हैं मारपीट शुरू होता है आपस में, ईडी की टीम पर हमला, सीबीआई की टीम पर हमला, ये सब होता है इसी वजह से क्योंकि दोनों तरफ से टर्फ वॉर शुरू हो जाता है और नीतीश ये चाहेंगे नहीं। तो ये दोनों विभाग जब भाजपा मांग दी है तो समझिए कि इस पर पेच फंसना शुरू है। आने से पहले नीतीश कुमार के वापस हो जाने की तैयारी लोगों कर दिया है। हालांकि लग, मुझे लगा नहीं था कि इस बार ऐसी कुछ परिस्थिति उत्पन्न की जाएगी, लेकिन हाँ ठीक है, भाजपा अगर मांग रही तो गलत क्या है। नीतीश कुमार तो ऐसे कर रहे हैं ना जी, क्राइम नहीं कम हो रहा है तो कम करने का मौका दीजिए भाजपा को, ताकि भाजपा बोल ही ना पाए अगला बार।
तीन चार विभाग सर नीतीश कुमार लेकर चल रहे हैं, अब तो राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं अपने पार्टी के, कितना बाहर से आएंगे?
यही तो मुझे समझ में नहीं आता है। कल तक नीतीश कुमार के मानसिक स्थिति को लेकर कितना सवाल खड़ा हो रहा था, अब पाँच छः गो विभाग अपने उठा लिए हैं, इतना सारा जिम्मेवारी अपने माथे पर उठा लिए हैं। खैर इस पर क्वेश्चन करने लायक हमारे हम कौन होते हैं, जब उनकी पार्टी के लोगों को दिक्कत नहीं है, जब उनके गठबंधन के लोगों को दिक्कत नहीं है, तो हम, तेजस्वी को दिक्कत नहीं था, भाजपा को दिक्कत नहीं है, तो हम कौन होते हैं। लेकिन ये विभाग वाला परेशानी तो होगा, और बाकी विभागों की भी जो प्रस्तावित सूची है, जो लिस्ट हमारे पास है, हम उसको भी पढ़ देते हैं एक बार।
जी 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 देखिए सर, कुछ विभाग के नाम मैं बता देता हूँ जो राजद के पास में थे, संभावित उन्हीं लिस्टों में से फेरबदल होगा। सबसे पहले नीतीश कुमार की बातचीत करें जो पूर्व में थे सर, मतलब जब महागठबंधन की सरकार थी तो उसमें सामान्य प्रशासन विभाग, मंत्रिमंडल सचिवालय, गृह सतर्कता निर्वाचन विभाग, उसके बाद तेजस्वी यादव के पास में था स्वास्थ्य विभाग, प-, प-, ग्रामीण कार्य विभाग, तेज प्रताप यादव के पास पर्यावरण एवं जल जलवायु परिवर्तन विभाग, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग, कल्याण विभाग, कोऑपरेटिव विभाग, शिक्षा विभाग, जन स्वास्थ्य एवं अभियांत्रिकी विभाग, कला संस्कृति युवा विभाग, खान एवं भूविज्ञान, कृषि, पर्यटन, श्रम संसाधन, गन्ना, आपदा प्रबंधन, सूचना प्रौद्योगिकी, कानून, इंडस्ट्री, वित्त विभाग, ऊर्जा योजना, भवन निर्माण, भवन निर्माण तो खैर जदयू के पास में है, परिवहन विभाग भी जदयू के पास में ही है, जल संसाधन विभाग भी जदयू के पास है, खाद्य एवं हाँ, मतलब अभी भी मुझे लगता है सर कि जदयू वाला कोई फेरबदल नहीं हो सकता है।
हाँ। था। नहीं, क्या क्यों नहीं हो सकता है, अगर नीतीश चाहेंगे तो बिल्कुल फेरबदल करना पड़ेगा। आप ठीक है, विजेंद्र यादव ले लिए हैं शपथ, आप सोच रहे हैं कि ऊर्जा मंत्री तो वही होंगे, लेकिन कुछ परिवर्तन किए जाएंगे।
जी जी जी
भाजपा इतनी आसानी से मानेगी नहीं। जो पिछली बार का मंत्रिमंडल था उसमें थोड़ा बहुत हल्का विभाग सब मिला था भाजपा को, तो इस बार नीतीश आसानी से चुप नहीं रहेंगे, वो कुछ ना कुछ जरूर करेंगे। और 2020 वाला याद है हमको, एक बड़ा जो मंगल पांडे को विभाग मिला था, स्वास्थ्य विभाग, उस बहुत बड़ा फजीहत का कारण बना था।
स्वास्थ्य विभाग,
तो वो सब
चाहे वो मुजफ्फरपुर में वो बीमारी वाला हो या फिर
नहीं, वो तो हर बार होता है, लेकिन कोरोना में भी बहुत बहुत मिसमैनेजमेंट हुआ था, जिसके चलते नीतीश कुमार की बेचैनी बढ़ी थी। और ठीक है, लिस्ट तो आपने लगभग पढ़ ही दिया, इन इस लिस्ट में बहुत पे माने दाव पेच नहीं होगा। जो दाव पेच असली होना है वो गृह विभाग और वो सामान्य प्रशासन में ही है।
गृह विभाग और सामान्य प्रशासन।
तो देखना होगा, मुझे लगता नहीं इतना आसान है कि नीतीश कुमार से ही छीन लिया जाए।
सर ये भी तो हो सकता है, मान लीजिए कि अब तो राजद के साथ वो जाएंगे नहीं, छः महीना हो या फिर साल भर हो, लेकिन नीतीश कुमार हो ना हो दे भी सकते हैं भारतीय जनता पार्टी को। हो सकता है कि केंद्र से कुछ डील और चीज़ के लिए हुआ हो।
चुनाव देखिए लड़ना है और चुनाव में ये सब मशीनरी काम आता है, सत्ता का सुख बहुत काम आता है चुनाव में, तो हो सकता है ये डील हो जाए। लेकिन ये नीतीश कुमार को बहुत कमज़ोर मैसेज भी जाएगा, कम नीतीश बहुत कमज़ोर हैं या कमज़ोर हो गए, ये मैसेज जाएगा जब नीतीश कुमार के जो पुराने साथी इंडिया गठबंधन के इस घटना को होते देखेंगे तो तेजस्वी यादव भी हमला करेंगे, कहेंगे वाह भाजपा के सामने संपूर्ण नतमस्तक कर दिए क्या। तो देखते हैं क्या होता है।
सिंगापुर से ट्वीट भी आएगा।
हाँ, देखते हैं क्या होता है, लेकिन इतना आसान नहीं होगा ये मैनेजमेंट।
चलिए देखिए, तो विभाग को लेकर के कहीं ना कहीं दांवपेच चल रहा है NDA गठबंधन में। विभाग को लेकर के वेट एंड वॉच की स्थिति में नीतीश कुमार पड़े हुए हैं। क्या कुछ होता है, विभाग के लिस्ट तो उनके पास भारतीय जनता पार्टी पहुंच रही है लेके, लेकिन इस लिस्ट में नीतीश कुमार को संशोधन करना है। कौन सा विभाग जदयू के पास रहेगा, कौन सा विभाग भारतीय जनता पार्टी लेगी, लेकिन जो दो विभाग हैं इस विभाग को लेकर जो लड़ाइयाँ चल रही हैं, सामान्य प्रशासन विभाग और गृह विभाग, इस विभाग में पेंच कहीं ना कहीं फंसते हुए दिख रहा है। NDA गठबंधन में नीतीश कुमार कैसे सरवाइव करेंगे, आगामी दिनों में आपको देखने को मिलेगा। चर्चाएं लगातार Bharat Live के माध्यम से हम करते रहेंगे। जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।